उत्तर प्रदेश के फतेहपुर सीकरी से भाजपा के सांसद राजकुमार चाहर को भारतिय जन्ता किसान मोर्चा का राष्ट्रिय अध्यक्ष बनाया गया है। शनिवार को जारी की गई राष्ट्रिय कार्यकारिनी की सूची में उन्हें यह दायत्व सोंपा गया। यहां आपको बता दे कि राजकुमार चाहर फतेहपुर सीकरी से मौझूदा है सांसद है और बड़े किसान नेता है। खास बात यह है कि उज्जेन से भी उनका लगाव है और भगवान महाकाल में उनकी गहरी आस्था है। अक्सर वे भगवान महाकाल के दर्शन के लिए उज्जेन आते रहते हैं। करीब दो महीने पहले नाग पंचमी पर भी वे भगवान महाकाल के दर्शन करने आये थे. यहां गौर करने की बात ये है कि करीब करीब सत्तर सदस्यों की इस राष्ट्रिय कारेकारिनी में मध्यप्रदेश के प्रतिनिधित्व बहुत कम है जबकि उत्तर प्रदेश के नेताओं को ज्यादा तरजी दी गई है. हाला कि मध्य प्रदेश के ज्यादा नेताओं को जगह नहीं दी गई बही उजैन के तो किसी भी भाजपा नेता को राश्ट्रिय स्तर पर उखृत नहीं किया गया है राश्ट्रिय कारेकारणी में कहीं भी उजैन जिले के भाजपा